नमस्कार, JK News Today में सभी दर्शकों का स्वागत है। अभी अभी DC Jammu अंशुल गर्ग द्वारा एक अहम फैसला लिया गया है कि नाइट कर्फ्यू जो कि आज से शुरू होगा, रात 10 बजे से लेकर सुबह 6 बजे तक नाइट कर्फ्यू लगेगा Jammu में, और ये स्ट्रिक्टली इम्पोज्ड किया गया है। जिस तरह से आपने देखा होगा, पिछले दिनों फेस्टिवल सीजन था और शादियां भी थी, तो लोगों की बाजार में आवाजाही बढ़ गई थी और उसी कारण कोरोना के केसेस भी जो थे वो इंक्रीज कर गए, क्योंकि लोगों ने मास्क पहनना, कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर को फॉलो करना कहीं छोड़ दिया था। तो इसके मद्देनज़र जो positivity rate, corona positivity rate बढ़ा है, उसके मद्देनज़र रखते हुए Jammu डीसी अंशुल गर्ग द्वारा ये फैसला लिया गया है कि जो नाइट कर्फ्यू है उसे स्ट्रिक्टली इम्पोज किया जाएगा और नाइट कर्फ्यू का टाइमिंग है रात 10 बजे से लेकर सुबह 6 बजे तक। ये इन्होंने ट्वीट करके बताया है। मैं ट्वीट जो है उनका एक बार आपको पढ़ के बता देती हूँ। DC Anshul Garg Jammu, DC Jammu Anshul Garg, उनका ट्वीट है, मैं एक बार ट्वीट आपको पढ़ के बता देती हूँ। In view of increasing positivity rate in Jammu, DDMA imposed night curfew from 10 PM to 6 AM from 17th November Wednesday onwards. यानी कि आज से रात 7 बजे से लेकर सुबह 6 बजे तक नाइट कर्फ्यू स्ट्रिक्टली इम्पोज किया जाएगा Jammu में। All are advised to follow COVID SOPs and get fully vaccinated. तो जो ये सबके लिए एडवाइस जारी की गई है कि प्लीज़ कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर को फॉलो करें और जिन्होंने वैक्सीन नहीं लगवाई वो अपनी वैक्सीनेशन पूरी कंप्लीट करें, क्योंकि वैक्सीनेशन कहीं ना कहीं हमें इससे बचाव करती है। जिस तरह से आप देख रहे हैं कि कोविड का जो पॉजिटिविटी रेट है वो बढ़ता चला जा रहा है। कश्मीर में कई जगहों पर लॉकडाउन लगाया गया है। अगर इस तरह से ही हम भी कोविड को लेकर लापरवाह रहेंगे तो जिस तरह से आगे आगे मुश्किलात बढ़ती चली जा रही हैं और बढ़ती जाएंगी और गवर्नमेंट को सख्त फैसले लेने पड़ेंगे। जैसे DC Jammu अंशुल गर्ग द्वारा फैसला लिया गया कोविड पॉजिटिविटी रेट को देखते हुए कि नाइट कर्फ्यू को स्ट्रिक्टली इम्पोज किया गया और जो इस नाइट कर्फ्यू को नहीं मानेगा, जो एसओपीज, जो कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर को नहीं फॉलो करेगा, उसके खिलाफ सख्त कार्यवाही की जाएगी। शादियों का सीज़न था, फेस्टिवल सीज़न था, कई बार हमने देखा लोग बिना मास्क के जा रहे हैं, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन भी नहीं किया जा रहा, जिसके कारण कोविड पॉजिटिविटी रेट इंक्रीज हुआ है कुछ दिनों में। और ये कहीं ना कहीं ये भी दर्शाता है कि हम लोग लापरवाह हो चुके हैं कोविड को लेकर। जहां शुरुआत में कोविड का वक्त आया था तो लोगों के अंदर एक डर था, एक था कि इस बीमारी से, इस महामारी से हमें खुद को नहीं सबको बचाना है, लेकिन अब देखा गया है कि जैसे फेस्टिवल सीजन पीछे पिछले दिनों रहा, शादियां रही, लोगों की आवाजाही बाज़ारों में बढ़ गई, लेकिन उन्होंने कोविड को लेकर लापरवाही बरती है और इसी के चलते कोविड पॉजिटिविटी रेट बढ़ गया है। और इसी कारण जो Jammu डीसी अंशुल गर्ग हैं, उन्होंने ये एक अहम फैसला, एक इम्पॉर्टेंट फैसला लिया है कि नाइट कर्फ्यू को इम्पोज किया जाए रात 10 बजे से लेकर सुबह 6 बजे तक, जो कि आज से शुरू होगा। हम उम्मीद करते हैं आप इस जो ये नाइट कर्फ्यू लगाया गया है इसका पालन करेंगे, कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर का पालन करेंगे, अपने साथ साथ औरों को भी सुरक्षित रहे रखेंगे। तो इसी के साथ मैं आपसे विदा लेती हूँ। जुड़े रहिए JK News Today के साथ और अपडेट्स के लिए। धन्यवाद।